Hello students, welcome back to my YouTube channel S V study classes nine three three five पर। आज हम लोग कक्षा 10 सामाजिक विज्ञान के एक सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो पूरे पार्ट से होने वाले हैं। और ये पार्ट होने वाला है आपकी जो सामाजिक विज्ञान की बुक है भारत में राष्ट्रवाद, जो सामाजिक विज्ञान की बुक है उसका चैप्टर नंबर टू है और इस चैप्टर का नाम है भारत में राष्ट्रवाद। इस वीडियो में हम भारत के राष्ट्रवाद से सभी महत्वपूर्ण विकल्पी, लघुत्तरीय, अति लघुत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय सभी क्वेश्चन एक ही वीडियो में देखेंगे। इसीलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आइए हम बिना लेट किए हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इससे पहले हम आपको बता दें कि हमारे इस चैनल पर ऑलरेडी सभी वीडियो बन चुके हैं। आपको अगर इसके फर्स्ट चैप्टर का वीडियो चाहिए है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, तो आप जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया है वहां से देख सकते हैं और उसमें भी हमने सभी प्रकार के क्वेश्चन लिए हैं। आइए हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ चलते हैं। आपको एक ही वीडियो में हंड्रेड परसेंट बोर्ड में यहीं से फंस जाएगा। आप ये वीडियो देख लीजिए और एक वीडियो देख लीजिए, एक चैप्टर कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। आपको दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं कह सकता हूँ, ठीक है। आइए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से वापस कब लौटे? यानी कि महात्मा गांधी जो थे दक्षिण अफ्रीका से जो भारत लौटे थे वो कब वापस लौटे थे? 1914 में लौटे थे, 1915 में लौटे थे, 1918 में लौटे थे या 1919 में लौटे थे? तो हम बता दें महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से जो भारत लौटे थे तो वो लौटे थे 1915 ईस्वी में, 1950 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो है, क्या है? गांधी जी ने, गांधी जी की प्रसिद्ध पुस्तक हिंद स्वराज, कौन सी? हिंद स्वराज किस वर्ष प्रकाशित हुई? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इस प्रश्न में कहता है गांधी जी की प्रसिद्ध जो पुस्तक थी हिंद स्वराज किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? 1999 में या 1922 में या 1919 में या 1909 में या 1930 में? देखिए महात्मा गांधी की जो प्रसिद्ध पुस्तक थी हिंद स्वराज वो प्रकाशित हुई थी देखिए 1909 ईस्वी में। किसमें? 1909 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत वापस आने पर गांधी जी ने पहला सत्याग्रह कहाँ किया किया था? यानी कि जब दक्षिण अफ्रीका से भारत आ गए थे तब सबसे पहले महात्मा गांधी जी ने पहला सत्याग्रह जो किया था वो कहाँ किया था? वो किया था, कहाँ किया था? चंपारण में किया, बारह बारडोली में किया, खेड़ा में किया, अहमदाबाद में किया। देखिए वो किया था चंपारण, बिहार में। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीय पिता कहकर किसको संबोधित किया जाता है? देखिए भारत में राष्ट्रपिता कहकर किसको संबोधित किया जाता है? महात्मा गांधी को, जवाहरलाल नेहरू को, गोखले को या सुभाष चंद्र बोस को? देखिए राष्ट्रपिता के नाम से जाने जाते हैं Mahatma Gandhi. Next question number पांच की तरफ चलते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर पांच है, असहयोग आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? यानी जो असहयोग आंदोलन चलाया था महात्मा गांधी ने उसका मुख्य कारण जो था वो क्या था? रॉलेट एक्ट था, प्रथम विश्व युद्ध था, या खिलाफत आंदोलन था या चौरी चौरा की घटना था? देखिए उसका मुख्य उद्देश्य था रॉलेट एक्ट, मुख्य कारण उसका रॉलेट एक्ट ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन, करो या मरो का नारा किसने दिया था, किसका था या किसने दिया था? ठीक है, करो या मरो आपको ये याद रखना है, करो या नेता सुभाष चंद्र बोस ने, चंद्रशेखर आजाद ने, भगत सिंह ने दिया या महात्मा गांधी ने। देखिए करो या मरो का जो नारा दिया था वो महात्मा गांधी ने दिया था। ठीक है, किसने दिया था? महात्मा गांधी ने। रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ? देखिए रॉलेट एक्ट तो महात्मा गांधी ने चलाया, इसका मुख्य कारण भी था, लेकिन पारित कब हुआ? देखिए रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ? 1917 में, 1919 में, 1921 में या 1924 में? देखिए जो रॉलेट एक्ट था वो पारित हुआ था 1919 ईस्वी में। ठीक है, नेक्स्ट है साइमन कमीशन भारत कब पहुंचा? जो साइमन कमीशन आया था वो भारत कब पहुंचा था? देखिए साइमन जो कमीशन था वो भारत कब पहुंचा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1928 में पहुंचा, 1930 में पहुंचा या 1931 में या 1934। देखिए जो साइमन कमीशन भारत आया था वो पहुंचा था, भारत में पहुंचा था 1928 ईस्वी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, गांधी इरविन समझौता कब हुआ? यानी कि गांधी और <coughs> गांधी इरविन समझौता कब हुआ? 5 मार्च 1931 में, 5 जून 1932 में, 5 अगस्त 1933 में, 5 मार्च 1934 में। ये सभी विकल्प मिलते जुलते हैं। 5 मार्च सब 5 जो है डेट वो सभी में दी, किसी में 5 मार्च दिया, जून दिया, मार्च और अगस्त दिया। आपको इसका फिक्स डेट याद करनी पड़ेगी। देखिए हम इसकी फिक्स डेट इसकी जो होती है 5 मार्च 1931 ईस्वी में इरविन समझौता यानी कि गांधी इरविन समझौता हुआ 5 मार्च 1931 को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 है, क्या है, क्या है, भारत छोड़ो आंदोलन किसने प्रारंभ किया? यानी भारत छोड़ो आंदोलन किसने प्रारंभ किया? गोपाल कृष्ण गोखले ने, बाल गंगाधर तिलक ने या सुभाष चंद्र बोस ने या महात्मा गांधी ने? भारत छोड़ो आंदोलन किसने प्रस्तावित किया यानी किसने प्रारंभ किया? देखिए जो जो भारत छोड़ो आंदोलन था वो महात्मा गांधी ने पारित किया या प्रारंभ किया या प्रस्तावित किया, यानी कि प्रारंभ किसने किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 है, वंदे मातरम गीत के लेखक हैं। जो वंदे मातरम गीत है उसके लेखक बंकिम चंद्र चटर्जी, रविन्द्रनाथ टैगोर, शरद चंद्र चटर्जी या अभी अब अवनींद्रनाथ टैगोर, अवनींद्रनाथ टैगोर थे। देखिए वंदे मातरम जो गीत लिखा था उसके लेखक थे बंकिम चंद्र चटर्जी जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या है, हिंद स्वराज नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? हिंद स्वराज जो पुस्तक थी उसके लेखक कौन थे? बाल गंगाधर तिलक थे, महात्मा गांधी थे, स्वराज पाल थे या पंडित नेहरू? देखिए हिंद स्वराज जो पुस्तक थी उसके लेखक महात्मा गांधी थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, देखिए तेरहवां क्वेश्चन है, चौरी चौरा कांड किस वर्ष हुआ? 1922 में, 1924 में, 1930 में या 1925 में? ये important question, very very important question है। देखिए चौरी चौरा जो कांड हुआ था वो हुआ था 1922 ईस्वी में। कब हुआ बच्चों? 1922 ईस्वी में। अछूतों को हरिजन यानी ईश्वर की संतान किसने बताया था? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत कई बार पूछा जा चुका है। हरिजनों को, अछूतों को हरिजन यानी कि ईश्वर की संतान किसने बताया? महात्मा गांधी ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, या भगत सिंह ने, या खान अब्दुल खान ने? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने या किसने बताया? देखिए अछूतों को हरिजन या यानी कि ईश्वर की संतान बताया था महात्मा गांधी जी ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, किन्हीं तीन स्थानों के नाम बताइए जहां गांधी जी ने सत्याग्रह किया था। चंपारण बिहार, खेड़ा जन गुजरात, अहमदाबाद या सभी। देखिए इसमें आपको पहले से ही इसमें आंसर दिया ही है क्वेश्चन में, तीन स्थान, तो इसमें कोई सभी में देखिए चंपारण बिहार एक दो तीन स्थान तो दिए, तो ये सभी वाला सही होगा हंड्रेड परसेंट। इसमें तो आप सेंस लगा से ऐसे ही आंसर लगा देंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह है, राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लेने वाले किन्हीं तीन नेताओं के नाम बताइए। यानी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लेने वाले किन्हीं तीन नेताओं के नाम। ये अति लघुत्तरी में पूछ सकता है आपसे। महात्मा गांधी थे, बाल गंगा बाल गंगा तिलक, बाल गंगाधर तिलक होगा, धर तिलक, गोपाल कृष्ण गोखले जी थे। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पाँच नंबर में पूछेगा, आप इसको देख लीजिए कई तरीके से पूछेगा। और एक क्वेश्चन है इसके अंदर कई सारे पाँच छः क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन, असहयोग आंदोलन क्यों प्रारंभ हुआ, इतना एक क्वेश्चन बन सकता है। आंदोलनकारियों के चार कार्य लिखिए, यानी कि क्वेश्चन पूछ सकता है असहयोग आंदोलनकारियों के चार कार्य लिखिए, या आपसे पूछ सकता है महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए असहयोग आंदोलन का क्या अर्थ है, या पूछ सकता है असहयोग आंदोलन किसने चलाया, इसके कारणों का उल्लेख कीजिए, यानी कि असहयोग आंदोलन किसने चलाया, इसके कार्यों का उल्लेख कीजिए। ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे पांच नंबर में पूछेगा। ठीक है, देखिएगा क्या कारण है इसका। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं प्रथम विश्व युद्ध के बाद देश में कुछ ऐसी घटनाएं हुई। देखिए प्रथम यानी असहयोग आंदोलन क्यों चलाया गया, देखिए प्रथम विश्व युद्ध हुआ उसके बाद में कुछ ऐसी घटनाएं हुई, घटनाएं घटी जिससे जिसका गांधी जी ने अंग्रेज सरकार के विरुद्ध खुलकर विरोध किया। यानी कि प्रथम विश्व युद्ध हुआ उसके बाद में कुछ ऐसी घटनाएं घटी जिससे महात्मा गांधी ने उनका खुलकर विरोध किया अंग्रेज सरकार से। यही विरोध यही विरोध यानी जो खुलकर विरोध किया, यही विरोध इतिहास में असहयोग आंदोलन के नाम से जाना जाता है। ये जो विरोध किया था उसी को असहयोग आंदोलन के नाम से जाना जाता है। यही असहयोग आंदोलन का अर्थ है। ठीक है, यानी कि इस असहयोग आंदोलन क्या था, इसका आंसर इतना है। ठीक है, आगे इसका देखते हैं, आप देखते रहिए। देखिए जो क्वेश्चन था उसमें नेक्स्ट हेडिंग थी असहयोग आंदोलन के कारण। देखिए एक क्वेश्चन था, इसके इसके कारणों का उल्लेख कीजिए। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर हम देखेंगे अब। देखिए क्या था, असहयोग आंदोलन के कारण अंग्रेज ने महात्मा गांधी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन शुरू किया। शुरू करने का अंग्रेज जो थे उन्होंने महात्मा गांधी के नेतृत्व में यानी कि जो असहयोग आंदोलन शुरू करने का निर्णय लिया था, ठीक है। यह एक क्रांतिकारी कदम था, यह एक क्रांतिकारी कदम था और इस क्रांतिकारी परिवर्तन में अनेक कारण थे। इसका, इसको परिवर्तन यानी क्रांतिकारी जो परिवर्तन हुआ इसके एक अनेक कारण थे, ठीक है, अनेक कारण थे। अब तक महात्मा गांधी ब्रिटिश सरकार के न्याय, न्याय, न्यायप्रियता में विश्वास करते थे। इससे पहले क्या था, महात्मा गांधी जो थे उस ब्रिटेन की जो न्यायप्रियता थी यानी कि न्यायप्रियता थी उसमें विश्वास करते और उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटिश सरकार को पूरा सहयोग किया और प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटिश सरकार को पूरा सहयोग दिया, ठीक है। असहयोग आंदोलन के संदर्भ में महात्मा गांधी जी के प्रमुख सुझाव क्या थे, ठीक है, ये देखेंगे हम। देखिए इसके सुझाव क्या थे, इसके सुझाव, इसके प्रमुख कारण क्या यानी कि सुझाव क्या थे, ठीक है। नंबर एक सुझाव था भारत सरकार द्वारा दी गई पदवियां लौटा दीजिए। महात्मा गांधी ने शर्त करी थी कि भारत सरकार द्वारा दी गई जो पदवियां वो लौटा दी जाए, सरकारी नौकरियों का बहिष्कार किया जाए, सेना तथा पुलिस का बहिष्कार किया जाए, सरकारी अदालतों का बहिष्कार किया जाए, विधायी परिषदों का बहिष्कार किया जाए, सरकारी, सरकारी स्कूलों का बहिष्कार किया जाए, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया जाए तथा स्वदेशी माल का प्रयोग किया जाए, यानी कि जो विदेशी जो चीज़ें थीं उनका बहिष्कार किया जाए और स्वदेशी चीज़ अपनाई जाए। यदि सरकार दमनकारी नीति अपनाए तो व्यापक सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया, इसी के कारण सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया। नेक्स्ट देखिए, इसमें आगे भी आप कुछ लिख दीजिए, मेन पॉइंट है जो ये आपको हंड्रेड परसेंट लिखना है और ये इंपॉर्टेंट बहुत है। ब्रिटिश सरकार ने इस आंदोलन के, इस आंदोलन को कुचलने के लिए व्यापक दमन चक्र चलाए। जो ब्रिटिश सरकार थी उसने इस आंदोलन को कुचलने के लिए व्यापक दमन यानी कारी आंदोलन चलाए। महात्मा गांधी जी के अलावा सभी कांग्रेसी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया, को कर लिया गया, यानी कि महात्मा गांधी के अलावा कांग्रेसी नेताओं की गिरफ्तारी कर लिया, गिरफ्तार कर लिया, ठीक है, कांग्रेसी नेताओं को, नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। चौरी चौरा की एक अप्रिय घटना के कारण, यानी जो चौरी चौरा था उसकी एक अप्रिय घटना के कारण महात्मा गांधी जी ने यह आंदोलन 1922 ईस्वी में वापस ले लिया। जब गिरफ्तार कर लिए गए तो उन्होंने क्या किया, 1922 ईस्वी में वापस ले लिया। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन वापस कब लिया, वापस कब लिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप याद रखेंगे 1922 ईस्वी में। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ पर इसको याद कर लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हम मिलेंगे आपको एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।